अगर आपको कुछ सब्जेक्ट्स को पढ़ना बहुत बोरिंग लगता है, कुछ सब्जेक्ट्स आपके लिए बिल्कुल टॉर्चर से कम नहीं है और आप उनको प्रोक्रास्टिनेट करते रहते हैं, टालते रहते हैं, आज नहीं कल पढ़ लूँगा, और इस तरह से वो सब्जेक्ट्स आपके लिए और ज़्यादा वीक होते चले जाते हैं, तो उनको स्ट्रॉन्ग करने की एक बहुत अच्छी टेक्निक आज हम आपको बताने वाले हैं और वो है POMODORO TECHNIQUE. क्या है POMODORO TECHNIQUE? उसमें आपको क्या करना है, आपको अलार्म लगाना है कि मुझे ये सब्जेक्ट्स 20 या 25 मिनट्स तक पढ़ना है और 20-25 मिनट्स के लिए आप फोकस्ड होकर पूरी तरह से अपने मन को समझाकर उस सब्जेक्ट को पढ़ेंगे कि बस 25 मिनट्स की बात है, और जैसे ही 25 मिनट्स के बाद अलार्म बजेगा आपको तुरंत उठ जाना है और 5 से 10 मिनट का ब्रेक लेना है और उसके बाद फिर यही साइकिल रिपीट करनी है कि फिर अगले 25 मिनट्स पर आप फोकस होकर बैठेंगे और अपने मन को समझाएंगे कि बस 25 मिनट्स की बात है और फिर आप उठ जाएंगे 5 से 10 मिनट के लिए। ऐसे देखेंगे आप कि रोज उस सब्जेक्ट को आप कम से कम 2 से 2.5 घंटे आप कब दे देंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। ऐसे ये मेथड क्यों इफेक्टिव है? नॉर्मली हम डे टू डे लाइफ में भी अपने ब्रेन को समझाते हैं, अपने मन को समझाते हैं कि जब हम कोई अच्छी मूवी, इंटरेस्टिंग कोई सीन देख रहे होते हैं, कोई इंटरेस्टिंग क्रिकेट मैच देख रहे होते हैं, तो जब मम्मी बुलाती है कि आओ खाना खा लो आकर, तो हम बोलते हैं कि बस 5 मिनट में मम्मी, बस 5 मिनट में आ रहा हूं, और कब वो 5 मिनट 5 मिनट करते करते 1-2 घंटे हो जाते हैं, हमें नहीं पता चलता है। यही ट्रिक हमें यहां पे अप्लाई करनी है अपनी पढ़ाई पे कि अपने ब्रेन को समझाना है कि बस 25 मिनट मुझे फोकस होकर इसी को देखना है और कुछ नहीं देखना है। ऐसे करते करते ये जो आप फोकस मोड से जैसे ही अलार्म बजेगा आप डिफ्यूज मोड में चले जाते हैं, रिलैक्स मोड में चले जाते हैं। तो जब हमारा ब्रेन इस तरह से स्विचिंग करके पढ़ाई करता है कि फोकस मोड, उसके बाद फिर हम डिफ्यूज मोड में जाते हैं, फिर फोकस मोड, फिर डिफ्यूज मोड, तो ऐसे चीजें हमारे ब्रेन में ज्यादा अच्छे से रिटेन रहती हैं, हमारे सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचती हैं, हमारी मेमोरी फॉर्म होती है। तो ये टेक्निक बहुत अच्छी टेक्निक है, इसको अप्लाई कीजिए। जो सब्जेक्ट्स भी आपको वीक लगते हैं, जो सब्जेक्ट से भी आपको डर लगता है, वो सारा डर आपका दूर हो जाएगा।